नमस्कार जोहार, मैं याचना जायसवाल, आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को। सीएम के मीडिया सलाहकार के घर ईडी की रेड, हेमंत सोरेन के करीबियों के 12 ठिकानों पर भी छापेमारी, कोलकाता में भी दबिश। झारखंड में सियासी हलचल के बीच प्रवर्तन निदेशालय ने बुधवार को सीएम हेमंत सोरेन के मीडिया सलाहकार अभिषेक प्रसाद उर्फ पिंटू के ठिकानों पर रेड मारी है। ईडी ने अवैध खनन से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में रांची में मुख्यमंत्री के कुछ करीबी सहयोगियों के घर पर दबिश दी है। इसमें आईएएस और साहिबगंज डीसी रामनिवास यादव, राजस्थान साहिबगंज खुदनिया ब्रदर्स साहिबगंज पूर्व विधायक पप्पू यादव शामिल हैं। सीएम के प्रेस सलाहकार के घर के बाहर सुरक्षा बल तैनात है। किसी को अंदर से बाहर और बाहर से अंदर नहीं जाने दिया जा रहा है। प्रेस सलाहकार पिंटू के घर ईडी की टीम ने लॉकर तोड़ने वाले मिस्त्री को बुलाया है। अहम दस्तावेज या अन्य सामान लॉकर में होने की संभावना जताई जा रही है। वहीं दूसरी ओर ईडी की टीम सीएम ने करीबी विनोद सिंह और आर्किटेक्ट रोशन के रातू रोड के पिस्का मोड़ स्थित आवास पहुंचकर छापेमारी कर रही है। गठबंधन की बैठक से पहले कांग्रेस का मंथन, झारखंड प्रभारी संग सियासी हलचल पर चर्चा, अंबा प्रसाद बोली मीटिंग में कुछ भी हो सकता है। सियासी हलचल के बीच रांची के कांग्रेस भवन में कांग्रेस पार्टी की बैठक चल रही है। इस बैठक में झारखंड के कांग्रेस प्रभारी गुलाम अहमद मीर सभी विधायकों के साथ बातचीत कर रहे हैं। करीब 12 बजे से ये मीटिंग शुरू हुई है। कांग्रेस सूत्रों की माने तो यह बैठक कई मायने में महत्वपूर्ण है। झारखंड में आई राजनीतिक संकट को कैसे उबारा जा सकता है, इस पर चर्चा हो रही है। वहीं कांग्रेस की मीटिंग के बाद शाम साढ़े चार बजे सरकार के गठबंधन दलों की बैठक होगी। सीएम हाउस में गठबंधन के विधायकों की एक अहम बैठक बुलाई गई है। इसकी अध्यक्षता खुद सीएम हेमंत सोरेन करेंगे। जेएमएम सूत्रों के मुताबिक आज की इस बैठक में दो तीन अहम विषय हैं जिन पर चर्चा होगी। गठबंधन की मीटिंग को लेकर एक न्यूज चैनल से बात करते हुए कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद ने कहा कि मीटिंग में कुछ भी हो सकता है। सरकार का चेहरा बदलने के सवाल पर उन्होंने कोई बड़ा फैसला होने का इशारा किया है। रेड से हड़कंप, देवघर में पप्पू यादव के घर पर भी ईडी का छापा, आवास और होटल पर दबिश। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के कई करीबी कारोबारियों के यहां बुधवार सुबह से ही ईडी की बड़ी कार्रवाई जारी है। केंद्रीय जांच एजेंसी ईडी द्वारा झारखंड में बड़ी कार्रवाई को लेकर कई ठिकानों पर अंजाम दिया जा रहा है। बुधवार की सुबह सुबह झारखंड के कई जिलों में ईडी ने जाने माने लोगों के घर दबिश दे डाली। जिनके ठिकानों पर ईडी ने छापा मारा उसमें देवघर में पप्पू यादव का घर और उनका निर्माणाधीन होटल भी शामिल है। जानकारी के अनुसार देवघर में बिहार के कटोरिया के पूर्व विधायक पप्पू यादव के घर पर ईडी ने छापा मारा। घर के अलावा पप्पू यादव के निर्माणाधीन होटल पर भी ईडी के अधिकारियों ने रेड मारी है। हालांकि अभी तक इस रेड में ईडी के हाथ कोई बड़ी सफलता लगने जैसी खबर सामने नहीं आई है, लेकिन इस दबिश के कारण देवघर के कारोबारियों में हड़कंप मच गया है।
दो दिन में दस रुपए प्रति किलो बढ़ा प्याज का दाम, हरी सब्जी भी हुई महंगी, जाने क्या है कीमत। वाहन चालकों की हड़ताल का असर गृहिणियों की रसोई पर भी पड़ा। हमेशा गुलजार रहने वाले स्टील गेट के सब्जी बाजार में मंगलवार को थोड़ी भी रौनक नहीं थी। बाहर से आने वाले सब्जी विक्रेता भी कम आए। जो प्याज तीन दिन पहले तीस रुपये प्रति किलो था, हड़ताल की वजह से चालीस रुपये प्रति किलो मिल रहा था। दुकानदारों का कहना है कि पचास से साठ रुपये किलो तक प्याज का भाव पहुंच सकता है। वहीं हरी सब्जियों की कीमत भी आसमान छू रही थी। वाहन नहीं चलने के कारण ढांगी, बलियापुर, पोखरिया, टुंडी, गोविंदपुर से आने वाले सब्जी विक्रेता नहीं आ पाए। हिट एंड रन के नए कानून के विरोध में ड्राइवरों ने किया एनएच पचहत्तर जाम, रांची चाईबासा मुख्य मार्ग में यातायात पूरी तरह बाधित। हिट एंड रन के नए कानून के विरोध में झारखंड ड्राइवर संघ के बैनर तले बुधवार को चक्रधरपुर के बांझी कुसुम मोड़ पर रांची चाईबासा मुख्य मार्ग पर एनएच पचहत्तर को जाम कर दिया गया। इससे सड़क यातायात पूरी तरह ठप हो गया। झारखंड ड्राइवर संघ के बैनर तले ऑटो, पिकअप, सवारी, मालवाहक व अन्य वाहन चालकों ने नए कानून का विरोध किया है। इसे लेकर बुधवार सुबह आठ बजे झारखंड ड्राइवर संघ के द्वारा कानून वापस लेने की मांग को लेकर चक्रधरपुर के बाजी कुसुम मोड़ पर रांची चाईबासा मुख्य मार्ग पर एनएच पचहत्तर को जाम कर दिया गया। इससे पहले झारखंड ड्राइवर संघ के लोग मंगलवार को प्रखंड कार्यालय के समीप रोष जताते हुए हड़ताल पर चले गए थे। बुधवार को सड़क जाम कर दिया। इस दौरान मौजूद वाहन चालकों ने कानून को लेकर अपना विरोध प्रदर्शन किया है। वाहन चालकों ने कानून में संशोधन व पूर्व की तरह कानून को लागू किए जाने की मांग की है। मौके पर हिट एंड रन को काला कानून बताया। ड्राइवरों ने कहा कि जब तक कानून को वापस नहीं लिया जाएगा तब तक चरणबद्ध तरीके से आंदोलन किया जाएगा। सरकारी आवास के लिए आईएएस भी लगा रहे फरियाद। सरकारी आवास के लिए यूं तो हर दिन सरकारी अधिकारी व कर्मचारी सचिवालय का चक्कर लगाते रहते हैं। बेहतर आवास मिले इसके लिए भवन निर्माण विभाग में आवेदन कर सचिवालय सेवा से लेकर स्टेट सर्विस के अफसर कर्मी अक्सर देखे जाते हैं। विभाग के अधिकारियों के समक्ष आवास आवंटन करने की गुहार भी लगाते हैं, लेकिन अब आईएएस अधिकारियों को भी सरकारी आवास आवंटन के लिए फरियाद करनी पड़ रही है। ऐसा ही एक आवेदन भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी विजया जाधव की ओर से भवन निर्माण विभाग को मिला है, जिसमें वे सरकारी आवास आवंटन के लिए भवन निर्माण सचिव सुनील कुमार से अनुरोध कर रहे हैं। विजया जाधव ने आवास आवंटन कराने के लिए मजबूरियां भी गिनाई हैं। मोदी की गारंटी है, कोई भ्रष्टाचारी नहीं बचेगा। सीएम हेमंत के करीबियों पर ईडी की रेड पर बोली बीजेपी। राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश हेमंत सरकार पर हमलावर रहे। उन्होंने आज झारखंड में हो रहे ईडी की कार्रवाई को लेकर कहा है कि झारखंड के मुख्यमंत्री के शागिर्दों के घर आज ईडी छापेमारी कर रही है। जिन लोगों ने झारखंड को दोनों हाथों से लूटने का काम किया है, भ्रष्टाचार की पराकाष्ठा पर पहुंचाने का काम किया है, अब मोदी की गारंटी है गरीबों के पैसे जिसने लूटा है उनके घर से बरामद करके गरीबों के हित में काम करने का संकल्प मोदी जी का है। झारखंड को लगातार भ्रष्टाचार के पराकाष्ठा पर पहुंचाने वाले अब जेल जाएंगे, उनके चेहरे बेनकाब होंगे। साथ ही साथ सत्ताधारी दल झामुमो, आरजेडी, कांग्रेस ही के संरक्षण में जो भ्रष्टाचार चल रहा है, उन भ्रष्टाचारियों को जेल जाना पड़ेगा। राज्य के कई जिलों में छाया कोहरा, गिरा पारा, सात डिग्री पहुंचा देवघर का तापमान। सात जनवरी को कुछ हिस्सों में हो सकती है बारिश। राज्य में बदलते मौसम का असर दिखने लगा है। पिछले 24 घंटे में राज्य में न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट दर्ज की गई है। मौसम विभाग ने राज्य के कुछ हिस्से में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश का अनुमान लगाया है। वहीं राज्य के कुछ हिस्सों में कोहरा छाया हुआ है, जिससे विजिबिलिटी कम हो गई है। कोहरे और धुंध के कारण ठंड का सितम बढ़ गया है। हिमालय के सटे इलाकों में हो रही बर्फबारी का असर झारखंड के मौसम पर भी पड़ रहा है। आने वाले चार दिनों में न्यूनतम तापमान में थोड़ी बढ़ोतरी हो सकती है, क्योंकि पश्चिमी विक्षोभ के कारण राज्य के कुछ हिस्सों में बारिश होने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद के अनुसार सात जनवरी तक राज्य के कुछ जिलों में बारिश हो सकती है। राज्य के कुछ हिस्सों में आंशिक बादल छाए रहेंगे। जिन जिलों में मौसम में बड़े बदलाव और बारिश की संभावना है, उनमें गढ़वा, पलामू, चतरा और लातेहार है। छह और सात जनवरी को पूरे राज्य भर में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग की माने तो आज से ही मौसम करवट लेने लगेगा। राज्य के कई हिस्सों में आसमान में बादल नजर आएंगे।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि news jharkhand चैनल में अभी न्यू ईयर गिवअवे चल रहा है, जिसमें आप पार्टिसिपेट होकर इक्यावन हजार तक का कैश जीत सकते हैं। इसमें ऑलरेडी जो है काफी लोग पार्टिसिपेट हो चुके हैं, तो अगर आप अभी तक पार्टिसिपेट नहीं हुए हैं तो आपके पास मौका है कैश जीतने का। इसमें से जो फर्स्ट लकी विनर बनेंगे उनको बीस हजार का कैश रिवॉर्ड दिया जाएगा, जो सेकंड लकी विनर बनेंगे उनको दस और जो थर्ड लकी विनर बनेंगे उनको पांच हजार का कैश रिवॉर्ड दिया जाएगा। इसके अलावा भी किन्हीं बत्तीस लकी विनर को पांच पांच सौ रुपए का कैश रिवॉर्ड दिया जाएगा। और ये गिव अवे फेसबुक पे चलाया जा रहा है। इससे पहले हम लोगों ने दीपावली में एक लाख दस हजार का गिव अवे यूट्यूब पे चलाया था, तो अगर आप उसमें पार्टिसिपेट नहीं हो पाए थे तो मौका है इस समय आप इसमें पार्टिसिपेट होके कैश जीत सकते हैं। और इस जो इसका रिजल्ट का जो अनाउंसमेंट है वो चौदह जनवरी दो हजार चौबीस को किया जाएगा। और एक चीज और है कि ये रजिस्ट्रेशन इसमें बिल्कुल फ्री है, कोई भी दर्शक इसमें पार्टिसिपेट होकर कैश जीत सकते हैं। तो आप चूक ना जाएं कैश जीतने के लिए, इसलिए जल्दी जल्दी रजिस्ट्रेशन करें और कैश जीतने के लिए तैयार हो जाएं। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने खबरों की ओर। धन्यवाद।
अलग अलग इलाकों में वाहन चलाने की स्पीड होगी निर्धारित, हाई स्पीड पर ब्रेक लगाने में जुटी पुलिस। साल के पहले दिन सर्किट हाउस गोलचक्कर के पास हाई स्पीड कार की पेड़ से टक्कर होने पर छह दोस्तों की एक साथ मौत का मामला पूरे शहर के लोगों को झकझोर कर रख दिया है। हाई स्पीड के कारण भविष्य में कोई ऐसी घटना ना हो, इसके लिए जिले के एसएसपी किशोर कौशल ने वाहनों की रफ्तार पर ब्रेक लगाने की कवायद शुरू कर दी है। पुलिस इसके लिए एक स्पीड प्लान तैयार करने में जुटी हुई है। इसके बाद अलग अलग इलाकों में वाहन चलाने की अलग अलग स्पीड निर्धारित कर दी जाएगी। निर्धारित से ज्यादा स्पीड से अगर वाहन चलाते पकड़े गए तो यातायात पुलिस वाहन चालकों पर जुर्माना भी लगाएगी। सड़कों पर मैनुअल के साथ साथ उपकरण लगाने की योजना भी बनाई जा रही है। इसे जल्द से जल्द धरातल पर उतारा जाएगा। इसके अलावा टाटा स्टील और जेएनएसी से भी बात कर जगह जगह स्पीड ब्रेकर बनाए जाएंगे। साथ ही लोगों को जागरूक करने के लिए जगह जगह बोर्ड भी लगाए जाएंगे। एसएसपी किशोर कौशल ने बताया कि जिन सड़कों पर गाड़ियों की रफ्तार ज्यादा होती है उन सड़कों को चिन्हित किया जाएगा। उन सड़कों पर स्लाइड को भी अलग अलग डायरेक्शन में लगाया जाएगा ताकि वाहनों की स्पीड ज्यादा होने पर भी गाड़ियों की रफ्तार कम हो सके। मैट्रिक के निन्यानवे और इंटर के बानवे सेंटरों पर होगी परीक्षा। मैट्रिक व इंटर की परीक्षा 6 फरवरी से शुरू होगी। इसकी तैयारी में जिला शिक्षा विभाग लग गया है। मैट्रिक की परीक्षा के लिए निन्यानवे और इंटर के लिए बानवे सेंटर बनाए गए हैं। इन सेंटरों पर दोनों पाली में परीक्षा होगी। पहली पाली में मैट्रिक तो दूसरी पाली में इंटर की परीक्षा ली जाएगी। जिला शिक्षा विभाग की टीम सभी सेंटर पर व्यवस्था का जायजा ले रही है। सभी सेंटर के सीसीटीवी कैमरा दुरुस्त करने, बेंच, डेस्क, पानी की पर्याप्त व्यवस्था समेत अन्य बिंदुओं को दुरुस्त रखने का निर्देश दिया गया है। जिले में मैट्रिक की परीक्षा में उनतीस हजार पाँच सौ इकतीस परीक्षार्थी शामिल होंगे। वहीं इंटर में छब्बीस हजार एक सौ तैंतालीस परीक्षार्थी शामिल होंगे। यह रजिस्ट्रेशन का आंकड़ा जिला शिक्षा विभाग का है। इसके अलावा भी कॉलेज व अन्य जगहों से होने वाले रजिस्ट्रेशन भी शामिल हैं। इंटर की बात करें तो साइंस में चार हजार पाँच सौ संतावन परीक्षार्थी, कॉमर्स में तीन हजार पाँच सौ अड़तालीस और आर्ट्स में अट्ठारह हजार अड़तीस परीक्षार्थियों का रजिस्ट्रेशन किया गया है। एक हजार करोड़ के अवैध खनन मामले में पत्थर व्यवसायी कन्हैया खुडानिया के घर ईडी का छापा, डीसी से पूछताछ। साहिबगंज जिले में एक हजार करोड़ रुपए के कथित अवैध खनन व मनी लॉन्ड्रिंग मामले की जांच कर रही प्रवर्तन निदेशालय की अलग अलग तीन सदस्यों वाली दो टीमों ने बुधवार को अहले सुबह दस्तक दी। एक टीम ने साहिबगंज शहर के नामचीन पत्थर व्यवसायी कन्हैया खुडानिया के पुराने आवास पर छापेमारी की। सूत्रों की माने तो कन्हैया खुडानिया के आवास पर पहुंची ईडी की टीम ने उनसे कई कागजातों के मामले में पूछताछ शुरू की। साथ ही खनन से जुड़े कुछ मामलों में भी जानकारी ली गई है। वहीं दूसरी टीम उपायुक्त रामनिवास यादव के आवासीय कार्यालय पहुंची। उसने क्या बातचीत हुई, इस मामले में फिलहाल कोई जानकारी सामने नहीं आई है। सूत्र बताते हैं कि कथित अवैध खनन घोटाला से जुड़े मामले में ही ईडी के अधिकारी उनसे पूछताछ कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि ईडी की टीम में संयुक्त सचिव रैंक के अधिकारी भी शामिल हैं, जो डीसी के आवास पर पहुंचे हैं। दुमका के एक लॉज में इस हाल में मिला बीएड छात्रा का शव, बॉयफ्रेंड सहित तीन लड़के गिरफ्तार। दुमका नगर थाना की पुलिस ने मंगलवार की दोपहर बांधपाड़ा के एक लॉज से बीएड की छात्रा कुमुदनी हांसदा 28 वर्षीय का शव बरामद किया। बताया जाता है कि कुमुदनी ने लॉज में अपनी सहेली के कमरे में बॉयफ्रेंड मोहम्मद चीकू के साथ सारी रात पार्टी मनाई थी।
आरोप है कि इसी क्रम में युवक ने उसकी पिटाई की थी। सोमवार को कमरे से निकलने के बाद चीकू ने मृतका की सहेली को बताया कि वह गिर गई है, उसे पानी पिला देना। जब कमरे में देखा गया तो शव कमरे के अंदर फर्श पर पड़ा हुआ था। युवती के शरीर व चेहरे पर कई चोट के निशान थे। युवती के परिजनों ने कुमुदनी हांसदा के साथ मारपीट कर हत्या करने का आरोप उसके बॉयफ्रेंड पर लगाया है। यह घटना सोमवार की देर रात में घटी है। धान खरीद में फर्जीवाड़ा पर अंकुश, किसान अब अंगूठा लगाकर ही बेच सकेंगे धान। सूबे में धान खरीद में फर्जीवाड़ा नहीं हो, इसे लेकर राज्य सरकार ने किसानों से धान क्रय के सिस्टम में बदलाव किया है। इस साल धान खरीद में निबंधित किसान ई पास मशीन पर अपना अंगूठा लगाने के बाद ही धान बेच सकेंगे। इसके लिए सभी धान क्रय करने वाले लैंपस पैक्स में ई पॉस मशीन उपलब्ध रहेगा। आधारयुक्त सिस्टम से धान क्रय को जोड़ा गया है। हालांकि अब तक पूर्वी सिंहभूम समेत राज्य में धान खरीद का सिस्टम मैनुअल था, इसमें फर्जीवाड़ा की आशंका थी, लेकिन आधारयुक्त सिस्टम से धान खरीद होने पर ऐसी आशंकाओं पर स्थायी रूप से विराम लग जाएगा। जिले में किसानों से धान क्रय करने के बाद धान का भुगतान करने के लिए जिले में बावन हजार रुपए का पहला फंड आया है। हालांकि जिले से धान के लिए बड़ी राशि का आवंटन देने की मांग की गई है, लेकिन मंगलवार शाम तक पंचानवे क्विंटल धान के एवज में सात किसानों को भुगतान नहीं हो पाने के पीछे तकनीकी कारण बताया जा रहा है। हिट एंड रन कानून का विरोध, जबरन बंद कराया परिचालन, राजभवन के सामने ऑटो पर सवार यात्रियों के साथ दुर्व्यवहार। केंद्र सरकार द्वारा हिट एंड रन मामले को रोकने के लिए लाए जा रहे कानून के विरोध में देश के विभिन्न राज्यों से शुरू हुआ वाहन चालकों की हड़ताल का असर रांची में भी देखा गया। रांची या झारखंड के किसी भी संगठन ने हड़ताल के समर्थन में आंदोलन की घोषणा नहीं की थी, लेकिन इसके बावजूद मंगलवार को अचानक वाहन चालक हड़ताल के समर्थन में उतर गए। बिरसा मुंडा बस स्टैंड और आईटीआई बस स्टैंड से खुलने वाली बसों को बंद कराने के लिए चालकों का एक गुट पहुंचा। जो बसें खुलनी थी उसके चालकों को अपने साथ ले गए। इस वजह से स्टैंड में बसें खड़ी रही। बस नहीं चलने से यात्रियों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा। स्टैंड पहुंचे सैकड़ों लोग अपना लगेज लेकर पैदल ही लौटते दिखे। हाईवे पर ट्रकों को जबरन माल लेकर जा रहे ट्रकों को रोक दिया गया। इस वजह से हाईवे पर ट्रकों की कतार लग गई। इधर शहर में ऑटो चालकों ने स्वयं हड़ताल का भ्रम फैलाया है। तुषार हत्याकांड के विरोध में राजमहल बाजार बंद, कांड उद्भेदन की मांग। साहेबगंज जिले के राजमहल के चर्चित तुषार मंडल हत्याकांड का एक सप्ताह बीत जाने के बाद भी कांड का उद्भेदन नहीं होने और अपराधी पुलिस के गिरफ्त से बाहर होने पर बुधवार को राजमहल बाजार स्वतः सुबह से बंद रहा। सभी छोटे बड़े व्यवसायियों ने अपने अपने प्रतिष्ठानों को बंद कर आम नागरिकों के आह्वान पर बाजार बंद का समर्थन किया। मंगलवार की देर शाम को मसाल जुलूस निकालकर नगर भ्रमण एवं कैंडल जलाकर गांधी चौक पर तुषार मंडल को श्रद्धांजलि अर्पित की गई थी।
झारखंड और यूपी के लिए बिहार से चलेगी 121 बस, शेड्यूल और रूट नोट कीजिए। बिहार से उत्तर प्रदेश और झारखंड के बीच इकसठ रूटों पर 121 नई बसें चलाने की योजना है। दरअसल इन रूटों पर बसों की कमी है या यूं कह लें कि नाम मात्र की ही बसें हैं। बिहार राज्य पथ परिवहन निगम ने पीपीपी पब्लिक प्राइवेट भागीदारी मोड में इन बसों को चलाने की योजना बनाई है, जिसके लिए जल्द ही आवेदन मांगा जाएगा। जो जानकारी हो पाई है उसके मुताबिक बिहार यूपी मार्ग पर गोरखपुर छपरा, रक्सौल गोरखपुर वाया मोतिहारी, रक्सौल गोरखपुर वाया गोपालगंज रूट पर बसें चलाई जाएंगी। वहीं बिहार झारखंड रूट पर गया टाटा, गया बोकारो, जमुई टाटा, गया देवघर, गया धनबाद, नवादा रांची, पटना रांची, पटना देवघर के विभिन्न मार्गों पर बसों का परिचालन होगा। पीडीएस डीलरों को मिलेगा पैसा, तेरह माह के बकाये का होगा भुगतान। बकाया राशि न मिलने की वजह से झारखंड के पीडीएस दुकानदार हड़ताल पर चले गए हैं। खाद्य सार्वजनिक वितरण उपभोक्ता विभाग व Jharkhand fair price shop dealers association के प्रतिनिधियों के बीच मंगलवार को सकारात्मक बातचीत हुई, जिसके बाद यह तय कर लिया गया कि राशन डीलरों को उनका बकाया दे दिया जाएगा। इसमें करीब झारखंड के करीब छब्बीस हजार पीडीएस डीलर हैं, जिनका तेरह माह से बकाया है। बकाया राशि उनको जल्द ही प्रदान की जाएगी। इसमें 2024-25 के बजट के प्रावधान में शामिल किया जा रहा है। गिरिडीह बगोदर में ट्रक से 9 लाख रुपए की सरसों तेल चोरी, राजस्थान से पश्चिम बंगाल जा रहा था ट्रक। बगोदर थाना क्षेत्र में जीटी रोड पर अटका के पास पेट्रोल पंप परिसर में खड़े ट्रक से चोरों ने करीब 9 लाख रुपए मूल्य का सरसों का तेल चोरी कर लिया। घटना सोमवार देर रात की है। भुक्तभोगी ट्रक चालक ने बगोदर थाना में प्राथमिकी दर्ज कराने के लिए आवेदन दिया है। शिकायत में डुमरी थाना क्षेत्र के बरमसिया गांव के चालक कुंजलाल यादव ने कहा कि वह राजस्थान से कोटा के पश्चिम बंगाल के बांकुड़ा के लिए सरसों का तेल लेकर चला था। एक जनवरी की रात 9 बजे ट्रक को बगोदर थाना क्षेत्र के अटका स्थित मेसर शांति में ऑटोमोबाइल पेट्रोल पंप परिसर में खड़ा किया और खाना खाकर वाहन के कैबिन में सो गया। वहीं ट्रक जे एच शून्य दो बी डी दो नौ छः पाँच का उपचालक हरिप्रसाद महतो उसके साथ सोया था। हरि गोरगो तिलैया थाना बरवा अड्डा धनबाद का रहने वाला है। जब सुबह दोनों उठे तो देखा कि ट्रक के पीछे का तिरपाल फटा हुआ है और सरसों का तेल कई टीन गायब है। गिरने पर 450 टीन गायब मिले, जिसका बाजार भाव से अनुमानित कीमत साढ़े नौ लाख रुपए बताया जा रहा है। चालक की शिकायत पर बगोदर पुलिस घटनास्थल पर पहुंचकर छानबीन कर रही है। ईडी के गवाह ने की सीएम समेत आठ की शिकायत। साहिबगंज के प्रमुख पत्थर कारोबारी प्रकाश चंद्र यादव उर्फ मुंगेरी यादव ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और विधायक प्रदीप समेत आठ लोगों पर गंभीर आरोप लगाए हैं। इस संबंध में मुंगेरी ने 31 दिसंबर को आठों पर केस दर्ज करने के लिए जिरवाबाड़ी थाना प्रभारी से ऑनलाइन शिकायत की है। सूत्रों ने बताया कि मुंगेरी ने इनके विरुद्ध षड्यंत्र के तहत अपना हित साधने की नीयत से जबरन वसूली व नाजायज तरीके से लंबे समय तक झूठे मामले में जेल में रहकर प्रताड़ित करने का आरोप लगाया है। सूत्रों ने बताया कि मुंगेरी ने शिकायत में हेमंत सोरेन, उनके मीडिया सलाहकार अभिषेक श्रीवास्तव, पोड़ैयाहाट विधायक प्रदीप यादव, पूर्व विधायक राजकिशोर प्रसाद, साहिबगंज डीसी रामनिवास यादव, पूर्व एसपी अनुरंजन किस्पोट्टा, साहिबगंज डीएसपी राजेंद्र दुबे व जिला खनन पदाधिकारी विभूति कुमार के नाम का उल्लेख किया है। वहीं शिकायत की है कि उन्हें जान से मारने की धमकी देकर मामले से निकल जाने को कहा गया। जेल में तीन अफसरों ने 50 लाख रुपए का इंतजाम करने को कहा। इधर साहिबगंज एसपी कुमार गौरव ने बताया कि फिलहाल उनके संज्ञान में यह मामला नहीं है, आने पर देखेंगे। बिना लाइसेंस चल रहे अस्पतालों पर नियंत्रण के लिए गठित होगी सीईए बोर्ड। जिले में बिना क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट एक्ट के संचालित अस्पतालों पर नियंत्रण के लिए बोर्ड का गठन किया जाएगा। सीईए बोर्ड के गठन के लिए सिविल सर्जन डॉक्टर चंद्रभानु प्रतापन ने एडीएम लॉ एंड ऑर्डर को पत्र लिखा है। इसमें उन्होंने बताया कि जिले में सीईए बोर्ड का गठन नहीं होने से कई अस्पताल, क्लिनिक व नर्सिंग होम बिना लाइसेंस के चल रहे हैं। इन अस्पतालों पर नियंत्रण करने के लिए बोर्ड का गठन हो। ज्ञात हो कि जिले में सीईए का पालन कराने के लिए लंबे समय से बोर्ड का गठन नहीं किया गया है। ऐसे में स्वास्थ्य विभाग के कुछ अधिकारी अपनी मनमर्जी से जांच व लाइसेंस निर्गत कर रहे हैं। इस पर रोक लगाने के लिए सीएस ने जिला प्रशासन से बोर्ड का गठन करने का आग्रह किया है। सिविल सर्जन ने बताया कि उपायुक्त सीईए बोर्ड के अध्यक्ष होते हैं। उनके निर्देश पर बोर्ड में सीएस के अलावा अन्य चिकित्सकों को शामिल किया जाता है। सीईए बोर्ड के गठन के बाद बिना लाइसेंस संचालित अस्पतालों की दोबारा जांच होगी। नियम विरुद्ध अस्पताल, क्लिनिक व नर्सिंग होम का संचालन करने वालों पर कार्रवाई की जाएगी।
झारखंड की और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ हमारे चैनल news jharkhand पर। चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार।